हेलो दोस्तों, नमस्कार। MARUTI NANDAN ACADMEY में आप सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज हम एम एस एक्सेल में सबसे पहले फॉर्मेट फंक्शन का प्रयोग करेंगे। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। दोस्तों, फॉर्मेट फंक्शन होता क्या है, इसका प्रयोग क्या है, आइए सीखते हैं। सबसे पहले एम एस एक्सेल की शीट ओपन करेंगे। वैसे तो आप सभी जानते हैं कि यहाँ पर हम मर्ज फंक्शन का प्रयोग करके हेडिंग दे रहे हैं, जिसमें लिख रहे हैं format painter. Format painter heading देने के बाद हम यहाँ पर एक टेबल ड्रॉ करते हैं, जिसमें हम लिखेंगे serial number, item name, rate और क्वांटिटी, इन सभी का टोटल। यहाँ पर हम ऑल बॉर्डर फंक्शन का प्रयोग करके ऑल बॉर्डर लगाएंगे और हमारे कॉलम को एडजस्ट करेंगे। वन से लेकर हम लोग यहाँ पर नाइन और टेन तक सिलेक्ट एंड ड्रैग फंक्शन का प्रयोग करेंगे। इसके बाद हम आइटम नेम डालेंगे। आइटम नेम के बाद हम यहाँ पर हमारा जो रेट है उसको डालेंगे। दोस्तों, कभी भी अगर आप जब कॉलम में कुछ चीज़ें लिख रहे हैं या फिर कुछ भी वैल्यू डाल रहे हैं और वो दूसरे कॉलम की ओर चली जाती है, तो आप ऊपर जाकर बी और सी जहाँ पर लिखा है वहाँ पर जाकर डबल क्लिक कर दें, वह ऑटो एडजस्ट हो जाएगी। यहाँ पर हमने सारे वर्ड जो हैं हमारे उनको बोल्ड किया है। इसके बाद जो हमारे रेड की वैल्यू है उसको सेंटर अलाइनमेंट कर कर सेंटर में कर दिया गया है। ऊपर की हेडिंग में हमने येलो कलर का जो बैकग्राउंड दिया है, नंबर्स को हमने सेंटर अलाइनमेंट करके यहाँ पर दूसरा कलर ऑप्शन लिया है, रेड कलर दिया हुआ है। ऐसे ही अगले कॉलम को सिलेक्ट करके हमने दूसरे कलर में किया है। ऐसे ही अगले कॉलम को सिलेक्ट किया और दूसरे कलर, ऐसे ही सारे अलग-अलग कॉलम को हमने अलग-अलग कलरों में बदला है। यहाँ पर अब हम सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट के बाद हम यहाँ पर कॉपी और पेस्ट का प्रयोग ना करके फॉर्मेट पेंटर का प्रयोग करेंगे, जो कि आपकी स्क्रीन पर left hand side cut copy के नीचे रहता है। दोस्तों, फॉर्मेट पेंटर का जो यूज़ है वह केवल इतना है कि वह वैल्यूओं को नहीं लाता, केवल जो आपने बैकग्राउंड कलर दिया है उसी को लेकर आता है और इसी का नाम है फॉर्मेट पेंटर। जो आपकी सिलेक्ट की गई वैल्यू है वो बिल्कुल भी नहीं आएगी, केवल और केवल जो आपका बैकग्राउंड कलर है वही आता है। यहाँ पर हमने फॉर्मेट पेंटर का प्रयोग किया है। आइए अब एक बार और समझ लेते हैं कॉपी और पेस्ट कैसे होता है। फॉर्मेट पेंटर हेडिंग काट कर हम समझेंगे कॉपी एंड पेस्ट। अगर दोस्तों हम कॉपी और पेस्ट करते हैं तो जो वैल्यू है वह भी और साथ में जो हमारा बैकग्राउंड कलर है वह भी, वो दोनों ही कॉपी होते हैं और वैसे का वैसा ही यहाँ पर दिखने को मिलता है। पर फॉर्मेट पेंटर में अंतर केवल यह है कि उसमें जो वैल्यू है वह नहीं आती और केवल बैकग्राउंड कलर ही आता है। काफ़ी महत्वपूर्ण फंक्शन है यह।